हेलो डियर फ्यूचर ऑफिसर, स्वागत है आप सभी को OnlyIAS के टारगेट Prelims 2021 में। यहाँ हम Current Affairs का रिवीजन करेंगे एमसीक्यूज़ के थ्रू। आप OnlyIAS का टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, OnlyIAS nothing else के नाम से है। वहाँ पे आपको रिक्विजिट मटेरियल मिल जाएगा यूपीएससी के लिए, स्टेट पीसीएस के लिए। तो चैनल का नाम है OnlyIAS nothing else। आप खुद भी ज्वाइन कर सकते हैं, आप अपने साथी बंधुओं को ज्वाइन करने के लिए बोल सकते हैं। 2021 वाला Prelims हमारा बहुत पास में है। आप OnlyIAS के यूट्यूब चैनल के प्लेलिस्ट से जाके काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट कोर्सेज हैं, लाइक जीआई टैग पे है, मैपिंग सीरीज़ है, ठीक है, और इकोनॉमिक सर्वे है, constitutional bodies, non constitutional bodies, historical events, काफ़ी सारे कोर्सेज हैं जिनको आप ज्वाइन कर सकते हैं, रेफ़र कर सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन देखते हैं। पहला क्वेश्चन ट्रेड विंड्स के बारे में दिया है। इसमें पहला स्टेटमेंट बोला है कि इनको आइडेंटिफाई कर सकते हैं हम नॉर्थ और साउथ दोनों हेमिस्फीयर में 35 से 50 डिग्री के बीच में। दूसरा स्टेटमेंट बोला है कि नॉर्दर्न जो ट्रेड विंड्स हैं वो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमती हैं ड्यू टू कोरियोलिस इफेक्ट, ठीक है। तीसरा बोला है ट्रेड विंड सन के मूवमेंट से अफेक्टेड होती है। देखो ये ट्रेड मूवमेंट सॉरी ये ट्रेड विंड्स है, तो यहाँ पे हम लोग क्या देखते हैं, हॉर्स लैटिट्यूड है, हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर जाती है, तो ये नॉर्थ ईस्ट ट्रेड विंड्स हैं, ठीक है। अब होता क्या है कि कोरियोलिस फोर्स की वजह से नॉर्थर्न हेमिस्फीयर में ये राइट साइड में डाइवर्ट हो जाती है। अगर राइट साइड में अगर ये डाइवर्ट होगी तो क्या होगा, ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमेगी नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, उत्तरी गोलार्ध में, ठीक है। पहली बात तो ये हो गई। दूसरा देखो, जैसा कि क्वेश्चन में दिया है कि ये 35 से 50 डिग्री लैटिट्यूड के बीच में पाई जाती है, गलत है। 35 से 50 के बीच में नहीं पाई जाती है, ये जनरली <clears throat> 30 से 35 डिग्री जो है वहाँ पे अपने को मिल जाती है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए पहला स्टेटमेंट गलत हो गया क्योंकि पचास पैंतीस से 50 के बीच में नहीं मिलती है। दूसरा भी गलत हो गया क्योंकि एंटी क्लॉकवाइज नहीं, ये नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में क्लॉकवाइज, ठीक है। तो और तीसरा जो है वो बिल्कुल सही है, ट्रेड विंड जो है वो सन के मूवमेंट की वजह से अफेक्टेड होती है। जैसे जैसे सन का मूवमेंट चेंज होता है वैसे वैसे जो प्रेशर बेल्ट इमर्ज होते हैं वो भी चेंज होते जाते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दो देखते हैं, इंटीग्रिटी पैक्ट के बारे में देखते हैं। दूसरा पहला स्टेटमेंट इसमें दिया है कि ये एक टाइप का विजिलेंस टूल है जिसमें कि एग्रीमेंट होता है वेंडर या बिडर और बायर के बीच में, मतलब एक तरीके से बोल सकते हैं बायर और सेलर के बीच में एक एग्रीमेंट होता है कि भाई हम आपको पैसे टाइम पे दे देंगे। दूसरा बोलेगा कि मैं आपको सामान जो भी दूंगा वो क्वालिटी वाला दूंगा। <clears throat> सेकंड स्टेटमेंट बोला है कि इंटीग्रिटी पैक्ट की वजह से ट्रांसपेरेंसी इंक्रीज होती है, इक्विटी इंक्रीज होती है, कॉम्पिटिटिवनेस इंक्रीज होती है पब्लिक प्रोक्योरमेंट में। दोनों ही इसमें स्टेटमेंट सही है। देखो इंटीग्रिटी पैक्ट एक टाइप का विजिलेंस टूल है जिसमें जो वेंडर या बिडर हैं और जो <clears throat> buyer है, मतलब बेचने वाला और ख़रीदने वाला, ये दोनों ही एक तरीके से एग्रीमेंट करते हैं कि भाई हम कोई भी करप्ट प्रैक्टिसेस नहीं करेंगे, कोई करप्ट इन्फ्लुएंस नहीं लाएंगे, ठीक है। और इसकी वजह से ट्रांसपेरेंसी इंक्रीज होती है, इक्विटी इंक्रीज होती है, कॉम्पिटिटिवनेस इंक्रीज होती है पब्लिक प्रोक्योरमेंट के अंदर। यहाँ पे आप <clears throat> Hindi के अंदर भी देख सकते हो इन क्वेश्चंस को। क्वेश्चन नंबर तीन दिया हुआ है, consider the following statement about the global snow leopard and ecosystem protection programme. हमें G S L E P programme के बारे में दो स्टेटमेंट दिए हैं। पहला इसमें बोला है कि it seeks to address high mountain development issues using the conservation of snow leopard as a flagship species. मतलब बोलने का मतलब इसका है कि स्ने ये जो स्नो लेपर्ड है इसको प्रोटेक्ट करते हुए हम हायर जो माउंटेन रीजन्स है वहाँ पे जो भी डेवलपमेंट से रिलेटेड इश्यूज हैं उनको हम एड्रेस करेंगे। दूसरा बोला है कि बिश्केक डिक्लेरेशन में बात की गई है सिक्योर ट्वेंटी बाई ट्वेंटी थर्टी, ठीक है, हमें करेक्ट स्टेटमेंट पूछा है। देखो G S L E P programme जो है वो आ, भारत इससे जुड़ा हुआ है 2013 से, ठीक है। पहला स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। देखो G S L E P programme में ये है कि जो हमारा स्नो लेपर्ड है इसको हम प्रोटेक्ट करेंगे, ये हमारा प्राइमरी गोल रहेगा, क्योंकि स्नो लेपर्ड एक फ्लैगशिप स्पीसीज है और इसको कंजर्व करते हुए, इसको प्रोटेक्ट करते हुए हम हायर माउंटेन जो रीजन है उसके अंदर जो भी डेवलपमेंट के इश्यूज़ हैं उनको हम जो है वो एड्रेस करेंगे, ठीक है। सेकंड स्टेटमेंट देखो गलत है। बिश्केक डिक्लेरेशन में बात की गई है कि 20 स्नो लेपर्ड लैंडस्केप हम बनाएंगे बाई 2020, ठीक है। तो 20 बाई 2020 है, ना कि 20 बाई 23 है। सेकंड स्टेटमेंट गलत है, पहला सही है, तो ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पे सही हो गया, ठीक है। यहाँ आप हिंदी में देख सकते हो। क्वेश्चन नंबर चार दिया हुआ है, मिलेट्स के बारे में दिया हुआ है। पहला दिया है कि मिलेट सिर्फ ट्रॉपिकल रीजन के अंदर ही उगाई जाती है। दूसरा बोला है ज्वार, बाजरा, रागी, ये कुछ मेन मिलेट क्रॉप्स हैं जो India में पाई जाती हैं। तीसरा बोला है कि ये काफ़ी न्यूट्रिशियस होती हैं और ड्राफ्ट सेंसिटिव है, मतलब अगर सूखा पड़ जाए तो सूखे के लिए बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है। देखो मिलेट India में बहुत उगाई जाती है, ठीक है, कुछ स्पेशल स्टेट्स हैं, कुछ ऐसे स्टेट्स हैं जहाँ पे बहुत ज़्यादा मिलेट उगाई जाती है। अगर आपको बेसिक थोड़ा भी जियोग्राफी के बारे में पता होगा, अगर आपने नाइन्थ और टेंथ की जियोग्राफी पढ़ी होगी तो आप इस क्वेश्चन को ईजिली कर सकते हो। देखो मिलेट ऐसा नहीं है कि सिर्फ ट्रॉपिकल रीजन के अंदर उगाई जाती है, तो पहला स्टेटमेंट गलत हो गया।
ज्वार, बाजरा, रागी ये सब मेन मिलेट क्रॉप्स हैं, ये हमें पता है, ठीक है। तीसरा स्टेटमेंट सही है, ये काफ़ी न्यूट्रिशियस होती है, इनमें काफ़ी फाइबर होता है, बट ये ड्राफ्ट सेंसिटिव नहीं होती है, ये ड्राफ्ट रेजिस्टेंट होती है। मतलब इन मिलेट्स को हम ऐसी जगहों पे भी उगा सकते हैं जहाँ पे बारिश जो है वो काफ़ी फ्लक्चुएट करती है या बारिश की जो अमाउंट है वो कम है। तो सिर्फ स्टेटमेंट नंबर सेकंड सही है, ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट हो गया। पहला इनकरेक्ट है, देखो कि ट्रॉपिकल, सब ट्रॉपिकल कई सारे रीजन्स में हम इनको उगा सकते हैं। और India में मेनली तीन मिलेट क्रॉप्स हैं, ज्वार, बाजरा, रागी, ठीक है। और अपना आंध्र प्रदेश हो गया, राजस्थान हो गया, तेलंगाना हो गया, गुजरात, महाराष्ट्र, हरियाणा, यहाँ पे उगाया जाता है। राजस्थान हरियाणा की बात करें तो यहाँ पे बाजरा जो है वो काफ़ी प्रचलित है। और मिलेट्स का फ़ायदा ये है कि मिलेट्स उगाने के बाद कार्बन का जो फुटप्रिंट है वो काफ़ी कम रहता है। इकोलॉजिकल बेनिफिट्स भी ज़्यादा हैं, ठीक है, क्योंकि जहाँ पे भी आ, बारिश कम होती है, लाइक आप हरियाणा देखोगे या राजस्थान में देखोगे तो वहाँ एक तो बारिश बहुत लेट से होती है मानसून वाली, और दूसरी जो <clears throat> quantity है बारिश की वो भी काफ़ी कम रहती है, तो वहाँ पे ये यूज़फुल है। तीसरा स्टेटमेंट देखो इनकरेक्ट है, मिलेट्स जो हैं वो काफ़ी न्यूट्रिशियस रहती हैं, इनमें फाइबर्स भी बहुत ज़्यादा होते हैं और ये हाईली ड्राफ्ट टॉलरेंट होती है, मतलब अगर सूखा वगैरह भी पड़ जाए तो भी ये सस्टेन कर सकती है। 2018 में India ने नेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स जो है वो सेलिब्रेट किया है। यहाँ पे आप हिंदी के अंदर भी देख सकते हो। क्वेश्चन नंबर पाँच दिया हुआ है, consider the following statement about the International Labour Organization. ILO के बारे में हमें तीन स्टेटमेंट दिए हैं। पहला इसमें बोला है कि यूएन के जितने भी मेंबर्स हैं वो सारे के सारे मेंबर्स आईएलओ में भी मेंबर्स हैं। दूसरा बोला है कि it is the first and oldest specialised agency of the UN. तीसरा बोला है कि रिसेंटली India ने आईएलओ की जो गवर्निंग बॉडी है उसकी चेयरमैनशिप अज्यूम कर ली है पहली बार, ठीक है। देखो पहला स्टेटमेंट गलत है। रीज़न क्या है कि ऐसा नहीं है कि यूएन के जितने भी मेंबर हैं वो सारे के सारे मेंबर आईएलओ के मेंबर हैं। पहला स्टेटमेंट गलत है। अगर पहला गलत है तो ऑप्शन नंबर बी हमारा सही हो जाएगा, टू ओनली, ठीक है। दूसरा देखो कि ये आ, जो यूएन की आईएलओ है ये यूएन की सबसे पुरानी स्पेशलाइज्ड एजेंसी, ये बिल्कुल सही है, 1919 में इसको दर्जा मिला है। हालांकि इंटरनेशनल टेलीकॉम टेलीकॉम जो यूनियन है वो सबसे पुरानी एजेंसी है, बट वो यूएन की सबसे पुरानी स्पेशलाइज्ड एजेंसी नहीं है। तीसरा देखो, India ने आईएलओ की गवर्निंग बॉडी की चेयरमैनशिप हासिल की है, बट ऐसा नहीं है कि ये पहली बार हमने कोई चेयरमैनशिप हासिल की है, ठीक है।
देखो पहला स्टेटमेंट गलत हो गया क्योंकि आई जितने यूएन के मेंबर हैं वो सारे के सारे ऐसा नहीं है कि आईएलओ के मेंबर भी हैं। दूसरा देखो 1919 के अंदर इसको स्पेशलाइज एजेंसी का दर्जा मिला है, ओल्डेस्ट स्पेशलाइज एजेंसी का, ठीक है। और तीसरा देखो कि गवर्निंग बॉडी की जो चेयरमैनशिप है वो India को मिली है, लगभग 35 साल के बाद इसको India को हमें चेयरमैनशिप मिली है। और अभी चेयरमैन कौन होंगे? India के जो लेबर सेक्रेटरी जो हैं, ठीक है। यहाँ ध्यान रखना, अगर किसी क्वेश्चन में आ जाए कि लेबर मिनिस्टर जो है वो चेयर करेंगे, लेबर मिनिस्टर चेयर नहीं करेंगे, लेबर सेक्रेटरी, लेबर सचिव जो है वो इसे चेयर करेंगे इस गवर्निंग काउंसिल की बॉडी को, ठीक है। यहाँ पे आप हिंदी के अंदर भी देख सकते हो इसको। और आज आपको क्वेश्चन के रूप में बताना है कि ये जो हमारा स्नो लेपर्ड है, जो हिम तेंदुआ है, इसको आईयूसीएन ने कौन सा स्टेटस दिया हुआ है, एंडेंजर्ड का, क्रिटिकली एंडेंजर्ड का, या फिर बाकी कोई थ्रेटन्ड का, इस तरीके से आपको बताना है। आज आपकी परफॉर्मेंस कैसी रही, कितने सही हुए, कितने गलत हुए, ठीक है, कितने आपने सिली मिस्टेक की, आप ये सब भी बता सकते हो। इन वीडियोस को आप अपने साथी बंधुओं के साथ भी शेयर कर सकते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा विद्यार्थी इन का क्वेश्चंस का फ़ायदा उठा सकें। तो OnlyIAS से जुड़े रहने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन मंगलमय हो। हेलो डियर फ्यूचर ऑफिसर, स्वागत।